नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। गुजरात से BJP के लिए अच्छी खबर है। दरअसल गुजरात विधानसभा चुनाव से पहले BJP की बड़ी जीत हुई है। गुजरात में मेहसाणा एपीएमसी चुनाव में BJP ने जीत का परचम लहराया है। ये अपने आप में BJP की बड़ी जीत है, जहां 10 सीटों में से 10 सीटों पर BJP ने अपना जीत का परचम लहराया है। आपको बता दें, 6 निर्विरोध उम्मीदवार जो हैं BJP के, उन्होंने जीत हासिल की है। तो गुजरात में 2022 के अंत में विधानसभा चुनाव होने हैं और उसके लिए लगातार गुजरात BJP की जो तैयारियां हैं चुनावों के मद्देनजर वो शुरू हो गई हैं। लेकिन इससे पहले कहीं ना कहीं ये जीत BJP का उत्साह बढ़ाने के लिए काफी है। जिस तरीके से एपीएमसी में कहीं ना कहीं लगातार किसानों को बरगलाने की कोशिश की जा रही थी, खासतौर पर मंडियों को लेकर किसानों को तमाम तरीके से भ्रमित करने की कोशिश राकेश टिकैत और तमाम लोगों की तरफ से किया गया। देश में कृषि कानूनों को लागू किया गया और उसकी आड़ में जिस तरीके से आंदोलनजीवी राकेश टिकैत और तमाम के आंदोलनजीवी गुजरात भी पहुंचे, वहां के किसानों को कहीं ना कहीं बरगलाने की कोशिश की गई। तमाम किसानों को कृषि कानूनों पर भ्रमित किया गया और बताया गया कि किसानों के साथ किस तरीके से विश्वासघात इन कृषि कानूनों को लाकर सरकार कर रही है। लेकिन इन तमाम चीजों का असर जो है वो कहीं भी अब दिखाई नहीं दे रहा है। जिस तरीके से गुजरात के मेहसाणा एपीएमसी यानी मंडी समिति में BJP की ये बड़ी जीत हुई है, 10 में से 10 सीटें BJP के खाते में गई हैं। हालांकि गुजरात चुनावों में तमाम जो पार्टियां हैं वो अपनी सियासी रोटियां सेकने की तमाम कोशिशें कर रही हैं। आम आदमी पार्टी की खासतौर पर बात की जाए तो आम आदमी पार्टी के संयोजक अरविंद केजरीवाल लगातार गोवा और गुजरात जैसे राज्यों में अपनी पैठ बनाने की कोशिश में जुटे हुए हैं। और आपको बता दें, हाल ही में जिस तरीके से नगर निगम के चुनाव गुजरात में हुए थे, वहां भी आम आदमी पार्टी ने भरपूर कोशिश की कि इन चुनावों के जरिए जो है कहीं ना कहीं गुजरात की जनता के दिल में जगह बनाई जाए। इसको लेकर कई पार्षद जो थे आम आदमी पार्टी के, उन्होंने जीत भी हासिल की। लेकिन अब आम आदमी पार्टी की रणनीति और कहीं ना कहीं राजनीति से जिस तरीके की वो कर रही है, उससे कहीं ना कहीं परेशान होकर जो पार्षद थे वो अब एक एक कर BJP में शामिल हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये तय हो चुका है कि गुजरात में BJP जिस तरीके से जीतती आई है और लगातार अपनी जीत का परचम भी लहरा रही है, तो आने वाले वक्त में जब गुजरात में विधानसभा चुनाव होंगे तो BJP के लिए वहां आसानी हो सकती है कि किसानों की नाराजगी को लेकर जो तमाम बड़े-बड़े दावे किए जा रहे थे कि गुजरात जो कि प्रधानमंत्री Narendra Modi और देश के गृह मंत्री Amit Shah का गढ़ है, और BJP जिस तरीके से वहां जीतती आई है, प्रधानमंत्री Narendra Modi वहां के कई बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं, तो ऐसे में क्या BJP के इस गढ़ में कोई भी सेंध लगा पाएगा? लेकिन कहीं ना कहीं फिलहाल जो तस्वीर है वो बेहद नामुमकिन होती नजर आ रही है। जिस तरीके से लगातार BJP एक के बाद एक वहां तमाम चुनाव जीत रही है, फिर चाहे वो अब मेहसाणा में एपीएमसी यानी मंडी समिति का चुनाव हो, जहां छह जो कैंडिडेट थे वो निर्विरोध जीते, तो वहीं चार सीटों पर भी BJP ने कब्जा जमाया और कुल दस सीटों में से दस सीटें BJP के खाते में गई हैं। तो एक तरफ राकेश टिकैत और तमाम संयुक्त किसान मोर्चा के तमाम ये नेता हैं जो लगातार किसानों को बरगलाने की कोशिश कर रहे हैं, तमाम अलग-अलग राज्यों में पहुंचकर वो अभी भी ये जताने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरीके से BJP ने उनके साथ गलत किया है। सिर्फ इतना ही नहीं, BJP ने और केंद्र सरकार ने जो वादे कृषि कानूनों को रद्द करने के बाद संयुक्त किसान मोर्चा के साथ किए थे, किसानों के साथ किए थे, वो वादे पूरे नहीं किए हैं। एमएसपी पर समिति का गठन नहीं किया गया है, किसानों को मुआवजा नहीं मिला है। ये तमाम चीजें अभी भी कहीं ना कहीं किसानों के बीच पहुंचाने की कोशिश में राकेश टिकैत हैं। लेकिन फिलहाल जो चुनावी नतीजे सामने आ रहे हैं उसमें साफ तौर पर यह देखने को मिल रहा है कि किसान जो है उन्हें राकेश टिकैत बरगला नहीं पाए हैं। और ये शुरू से ही लगातार कहा गया था कि देश का असल किसान जो है वो इन तमाम आंदोलन जीवियों के बहकावे में नहीं आएगा। इन तमाम आंदोलन जीवी जिन्होंने सिर्फ और सिर्फ इस आंदोलन में किसानों का इस्तेमाल किया है और अपने सियासी फायदे के लिए ये पूरा आंदोलन वहां चलाया है और कहीं ना कहीं इन तमाम चीजों का जो नतीजा है वो अब चुनावों में देखने को मिल रहा है। देश के पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव हो रहे हैं जहां BJP और तमाम पार्टियां अपनी पूरी ताकत झोंक रही है कि किस तरीके से जीत हासिल की जाए। वहीं कहीं ना कहीं किसानों का मुद्दा भी BJP के सामने एक बड़ा मुद्दा है कि आखिर कृषि कानूनों के रद्द होने के बाद क्या किसान BJP के खाते में मतदान करेगा, ये एक बड़ा सवाल बना हुआ है। लेकिन कहीं ना कहीं गुजरात में जो एपीएमसी का चुनाव हुआ है उसने ये तय कर दिया है कि BJP से किसान नाराज नहीं है। BJP के खाते में जिस तरीके से ये सीटें गई हैं तो साफ तौर पर ये इशारा कर रही हैं। तो माना जा रहा है कि इन पांच राज्यों के विधानसभा चुनावों में भी BJP के लिए राह, राह जो है वो उतनी मुश्किल नहीं होने वाली है जिस तरीके से राकेश टिकैत और तमाम ये आंदोलनजीवी दावा कर रहे थे कि BJP को हराना इनका एकमात्र लक्ष्य है, चाहे फिर वो किसानों को बरगलाकर हो, चाहे फिर वो कृषि कानूनों पर भ्रम फैलाकर हो, या जिस तरीके से भी तमाम हथकंडे अपनाए गए, इन तमाम आंदोलनजीवियों ने कोई कसर नहीं छोड़ी और इस तरीके से एक साल तक लगभग ये पूरा आंदोलन चलाया है, लेकिन फिलहाल इसका कहीं भी कोई नतीजा देखने को नहीं मिल रहा है, क्योंकि किसानों का ये साफ तौर पर कहना है कि राकेश टिकैत और संयुक्त किसान मोर्चा की असलियत सिर्फ इतनी है कि दरअसल उन्होंने इस पूरे आंदोलन की आड़ में अपना सियासी फायदा देखा है। एक तरफ राकेश टिकैत Uttar Pradesh में लगातार जिस तरीके के बयान दे रहे हैं और दूसरी तरफ संयुक्त किसान मोर्चा और उनके तमाम ये नेता पंजाब विधानसभा चुनाव लड़ रहे हैं, तो इस तरीके से कहीं ना कहीं इनकी पोल पूरी तरीके से खुल चुकी है। अभी भी राकेश टिकैत जिस तरीके से लगातार किसानों की बात कर रहे हैं, लेकिन अब Uttar Pradesh, उत्तराखंड, पंजाब और गोवा में, मणिपुर में विधानसभा चुनाव लगातार जारी हैं, चुनाव मतदान लगातार हो रहा है, तो ऐसे में कहीं ना कहीं ये जो चुनावी नतीजे सामने आ रहे हैं, फिर चाहे वो एपीएमसी मंडी का चुनाव क्यों ना हो, क्योंकि ये भी अपने आप में महत्वपूर्ण है। यहाँ से किसान फैक्टर कहीं ना कहीं बेहद मायने रखता है। तो तमाम नगर निगम के चुनाव जो हैं उसके नतीजे सामने आए हैं, फिर चाहे बात महाराष्ट्र की की जाए या फिर गुजरात की की जाए, तो इन तमाम चुनावों में जीत का फायदा सीधे तौर पर BJP को होने जा रहा है, क्योंकि अगर इतनी बड़ी तादाद में BJP को सीटें हासिल हो रही हैं तो कहीं ना कहीं ये जीत जो है वो BJP के कार्यकर्ताओं और नेताओं का उत्साह बढ़ाएगी। और एपीएमसी का चुनाव और इसके नतीजे अपने आप में महत्वपूर्ण इसलिए हैं क्योंकि जिस तरीके से गुजरात में भी कहीं ना कहीं चुनावों से ठीक पहले राकेश टिकैत वहां पहुंचकर किसानों को बरगलाने की कोशिश कर रहे हैं। नगर निगम के चुनाव में भी राकेश टिकैत वहां पहुंचे और तमाम तरीके के बयान दिए गए कि किसानों के साथ सरकार अन्याय कर रही है, कृषि कानूनों को लेकर आई है, उद्योगपतियों को बढ़ावा दिया जा रहा है, उद्योगपतियों की जेबें भरने के लिए ये कानून लाए गए हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, दूसरी तरफ अरविंद केजरीवाल वहां पहुंच रहे हैं और तमाम अलग अलग दावे कर रहे हैं। BJP को गुजरात से उखाड़ फेंकने की बात तक ये लोग करते हैं, लेकिन फिलहाल कहीं ना कहीं इनके चुनावी दावों में कोई असर दिखाई नहीं दे रहा है। जिस तरीके से ये एक एक कर नतीजे सामने आ रहे हैं, फिलहाल आपको बता दें गुजरात में अब इन नतीजों का फायदा क्या BJP को गुजरात में मिलेगा, ये सबसे बड़ा सवाल है। लेकिन गुजरात विधानसभा चुनाव जो कि 2022 के आखिर में होने वाले हैं, यानी इसी साल गुजरात में चुनाव होंगे, अपने आप में बेहद महत्वपूर्ण चुनाव है क्योंकि गुजरात BJP का गढ़ रहा है, वो प्रधानमंत्री Narendra Modi का गढ़ है और ऐसे में कहीं ना कहीं किसी भी विपक्षी पार्टी के लिए उसमें सेंध लगाना बेहद मुश्किल कार्य फिलहाल बना हुआ है। और इस साल के अंत में होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए BJP ने अपनी तैयारियां शुरू कर दी हैं। और आपको ये भी बता दें कि गुजरात BJP ने टिकट तय करने वाली चौदह सदस्यों की प्रदेश चुनाव समिति यानी पार्लियामेंट्री बोर्ड की घोषणा भी करती है और समिति BJP के अध्यक्ष सी आर पाटिल और मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल समेत जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं विजय रूपानी, डिप्टी सीएम नितिन पटेल की तमाम लोग शामिल हैं। यानी चुनावी तैयारियां जो हैं वो शुरू हो चुकी हैं और यही वजह है कि माना जा रहा है कि BJP के लिए इस तरीके से मेहसाणा में एपीएमसी के इस चुनाव में बड़ी जीत, बड़े फायदे का सौदा गुजरात विधानसभा चुनाव से पहले होने जा रहा है। और यही वजह है कि ये खबर महत्वपूर्ण है कि मेहसाणा में एपीएमसी का चुनाव में BJP ने बड़ी जीत हासिल की है, जहां कहीं ना कहीं इन तमाम आंदोलनजीवियों को बड़ा झटका दिया है जो लगातार किसानों को कहीं ना कहीं तमाम मुद्दों पर, तमाम केंद्र सरकार के फैसलों पर भ्रमित करने की कोशिश कर रहे थे। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।